कॉंग्रस परदेशा अधिक्ष सुख विंदे सिंग सुखु ने जब से इटक का निया परदेशा अधिक्ष नियुक्त किया है तब से पूरा परदेशा अधिक्ष हर्दीप सिंग बाबा ने कॉंग्रस परदेशा अधिक्ष के खिलाब मोचा खोल दिया है और यही नहीं बाबा ने उनको परदेशा अध्यक्ष पद से हटाने की मांग भी कर दी है जिस पर इटक के बर्तमान प्लदिकारी आग बबला नज़र आ रहे हैं युवा इटक अध्यक्ष राहुल तनवर ने हरदीब सिंग बाबा पर पलटवार करते हुए कहा कि जिस व्यक्ति को कॉंग्रेस निकाल बाहर कर दिया गया है और जिसका इटक से कोई लेना देना नहीं है आज वह किस हैसिय से उनके परदेशा अध्यक्ष विंदर सिंग सु सिफा मांग रहे हैं सौलन में युवा इटक अध्यक्ष राहुल तनवर ने बाबा हरदीब पर तीखा कटाक्ष करते हुए कहा कि बाबा हरदीब अब ना केबल कॉंग्रेस के रहे और ना इटक के जिसके चलते वह पूरी तरह से वाकला चुके हैं और वह वाकलाहट में अनाप शुनाब बयानवाजी कर रहे हैं उन्होंने कहा कि जिस इटक की वह बात कर रहे हैं उसके सभी परदादिकारी केबल उन्होंने परमानों से बनाये थे जिसके चलते इटक कभी परदेश में अपना अस्तितव भी नहीं बना पाई जिसके चलते कॉंग्रेस यहां त पक्का कर अवश्य जीत हासिल करेगी। पक्का करेगी। आने वाले टाइम में कॉंग्रेस को कमजोर नहीं करेंगे। कॉंग्रेस को और स्ट्रॉंग करेंगे। भारत बंद में भी कॉंग्रेस का इंटक ने पूरा साथ दिया है।